नमस्कार साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं पिछले नौ सालों से सामुदायिक मुद्दों पर वीडियो बनाने का काम करता हूं। आइए आज आपको हम ले चलते हैं कौशाम्बी जनपद के सिराथू ब्लॉक के ग्राम पंचायत नारा के मजरा शिवपुर में, जहां पर रामचंद्र के लड़के का विकलांग सर्टिफिकेट ना बनने के कारण काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा।
मैं बच्चों से बहुत ज़्यादा पीड़ित हूँ। मुझे मेरे दो बच्चे विकलांग साहब, एक लड़की एक लड़का। में लैट्रिन होने में बहुत परेशानी, इनको ना आवास मिली ना लैट्रिन मिली, कुछ नहीं मिला साहब। न कोई अधिकारी यहाँ आता है सुनने के लिए साहब कोई, न मेरे पास खेती है न बारी। मेरी एक लड़की एक लड़का बीमार विकलांग बहुत बुरी तरीके से, उनको उठाने बैठाने में सर परेशानी होती है। लैट्रिन नहीं बनी हुई है, लैट्रिन के लिए बहुत बड़ी परेशानी।
आठ साल से इनको परेशानी बढ़ती गई, ये विकलांगता विकलांग होते चले गए, हम समझ नहीं पाए। लखनऊ ले गए सर, वहाँ ला इलाज घोषित कर दिया गया। डी आर ए के पास ले गए, इलाहाबाद मुड़ेरा, वहाँ भी ला इला, इलाज घोषित कर दिया गया। अब इतनी बुरी हालत से ये विकलांग हुए हैं कि हमको उठाने बैठाने में अकेले परेशानी बहुत ज़्यादा है। एक लड़की है एक लड़का है।
क्या दोनों बच्चों का विकलांग सर्टिफिकेट बना है?
नहीं नहीं, एक का बना हुआ है लड़की का सर, लड़के का भी नहीं बना हुआ है।
लड़के का नाम क्या है?
कृष्णचंद।
विकलांग प्रमाण पत्र बनवाने के लिए क्या कोशिश किए हैं आप?
अभी तो आप कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी कोशिश पूर्ण तरीके से हासिल नहीं हुई है। अब लगे हुए हैं सब। आप देखो समय लगेगा तो लगता ही है बनने में भाई कुछ ना कुछ। तो यहाँ आता नहीं साहब तो क्या गुहार किससे लगाएं। हम इतना सूचना भी करते हैं कि साहब हमें कोई प्रधान है, सेक्रेटरी है या ग्राम कोई अधिकारी ब्लॉक का बताए फ़ोन करके कि भाई इस दिन बटेगा, तो हम उसमें भाई अपना कागज़ दागज बना लें, बनवा लें, वो भी कोई नहीं कुछ बताता है। क्या करें साहब।
सरकार से आप क्या चाहते हैं?
सरकार से यही चाहते हैं कि इनकी सर्टिफिकेट बनना चाहिए। अब हम यही चाहते हैं साहब कि इनकी विकलांगता सर्टिफिकेट बनना चाहिए इन्हें।
इस वीडियो को बनाने के बाद समुदाय के साथ मीटिंग और स्क्रीनिंग का आयोजन किया गया। उसके बाद समुदाय में ज्ञापन लिखा गया। समुदाय ने ये निर्णय लिया था कि वो अपनी समस्या को लेकर ब्लॉक जाएंगे। आप सभी दर्शकों से अपील है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं Mahesh Kumar, Uttara Pradesh के कौशाम्बी जिले से IndiaUnheard के लिए।